पार्ट सेकंड की शुरुआत में हम देखते हैं कि इन दोनों में किस तो हो ही नहीं पाती, इतने में ही दोनों को होश आ जाता है। चेंग हाओ लिन को बाहर भेज देता है वो कहता है कि जो लगेज तुम साथ लेकर आई थी वो भी बाहर लेकर चले जाओ। साथ साथ में वो उसका डाटा कार्ड भी मांग लेता है, जितना भी उसने अपने कैमरे में रिकॉर्ड किया हुआ था, मतलब उसकी सारी मेहनत पानी में गई। चेंग हाओ जियान के बारे में बहुत कुछ जानना चाहता था। इसके बाद उसकी असिस्टेंट ने उसे काफ़ी फॉलो किया, अरे मैं सारा बायोडाटा निकाल कर रख दिया कि वो प्रेजेंटली अभी क्लब में है। इसके बाद चेंग हाओ क्लब में जाता है, जहाँ पर अभी तक वो फ्रॉड लड़कियों के साथ चीटी कर रहा था। कभी पास होते हैं तो चेंग हाओ नोटिस करता है कि जैसे वो हाथ उठा रहा है कोऑर्डिनेट में जियान का भी हाथ उठ रहा है, मतलब इन दोनों की बॉडी एक दूसरे से अटैच हो चुकी है। अगले दिन चेंग हाओ का फोटोशूट मी शियाओ के साथ रहता है। यहाँ पर मी शियाओ चेंग हाओ से बहुत चिपकने की कोशिश करती है, बट चेंग हाओ थोड़ी किसी के वश में आने वाला है, वो उसे रिफ्यूज़ कर देता है। इसके बाद वो बेहोश होने का नाटक करती है, बट चेंग हाओ देखता तक नहीं है। इसके बाद वो सामने से चला जाता है। यहाँ पर जब लिन उसे उठाने की कोशिश करती है तो लिन को धक्का देती है, बट चेंग हाओ उसे बड़े प्यार से पकड़ लेता है। इसके बाद जो शाओमी भुंज कर खाक हो ही चुकी थी, लेकिन लिन के मन में ज़रूर लड्डू फूट जाते हैं। वो कहती है कि वाओ, मुझे इसने पकड़ लिया, मतलब मेरे आइडल ने मुझे पकड़ा, इससे बड़ी बात उसके लिए क्या हो सकती थी। यहाँ पर चेंगा उसका मोबाइल मांगता है, उसमें अपना नंबर सेव कर देता है और कहता है कि अगर ये तुम्हें कभी भी परेशान करे ना तो मुझे बता देना, मैं सारा कुछ सेटल कर दूंगा। और आफ्टर that लिन तो बिल्कुल खुशी के मारे उछलने लगती है। चेंग हाओ लड़की बनकर जियान से बात करता है, जियान तो है ही ठरकी। इसके बाद वो लड़की समझकर उसके पीछे पीछे होटल रूम में जाता है। यहाँ पर चेंग हाओ को देखकर वो काफ़ी सरप्राइज होता है। वो कहता है कि चेंग हाओ तुम एक इतने बड़े आइडल हो कर इतनी मीन हरकतें कर सकते हो। तभी चेंग हाओ कहता है कि जब तुम जियान होकर लड़कियों को फंसा सकते हो तो मैं इतना तो कर ही सकता हूँ। इसके बाद चेंग हाओ जियान को पैसों का लालच देखकर एक बहुत ही बड़ा प्लान बनाता है। कहता है कि अब तुम मेरी लाइफ स्टाइल जियोगे एंड मैं अपना काम करूँगा। दरअसल चेंग हाओ को बहुत कुछ करना था, अपने पैरेलल वर्ल्ड एंड इस वर्ल्ड के बारे में काफ़ी कुछ जाना था। आइडेंटिटी दे देता है एंड उससे कभी पेपर साइन करवाता है, जिसके हिसाब से उसे वही करना होगा जो कि चेंग हाओ उससे कहता है। इसके बदले में उसे काफ़ी बड़ी कीमत मिलेगी और इससे ज़्यादा जियान को चाहिए क्या था, उसे बस फ्री फंड का खाने को मिल जाए, लेकिन इसमें उसे काम तो करना पड़ेगा एंड काफ़ी पापड़ भी बेलने पड़ेंगे। फिर भी उसे कुछ समझ में नहीं आता एंड वो फटाफट मान जाता है। जियान चेंग हाओ बनकर अपनी पहली ट्रायल देने के लिए जाता है, जहाँ पर सारी लड़कियाँ उसे चेंग हाओ समझ लेती हैं, लेकिन लिन इसके झांसे में नहीं आने वाली थी। वो उसकी हरकतों से समझ जाती है कि ये जियान है ना कि चेंग हाओ। इसके बाद वो उसे पंच मारने के लिए होती है, तभी वो उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम मुझे हमेशा क्यों पहचान जाती हो। तभी लिन कहती है कि ओ हेलो, मैं रग से वाकिफ हूँ एंड मेरे पैसे कब लौटा रहे हो। इसके बाद जियान की लग्जरी लाइफ की शुरुआत हो जाती है। उसे वो सब कुछ मिलता है जो कि उसे जो कि चेंग हाओ अफोर्ड कर सकता था। उसे महंगे महंगे कपड़े, वॉचेस, मेकअप आर्टिस्ट सारे कुछ मिल जाते हैं। साथ में चेंग हाओ का असिस्टेंट उसे गाइड करने के लिए उसके हमेशा पास रहता है। लिन अपनी फ्रेंड को बताती है कि मेरे पैसे सारे जियान खा गया है एंड मेरा बैंक बैलेंस अब ज़ीरो है। इसके बाद लिन की फ्रेंड थोड़ी दबंग टाइप की रहती है, वो कहती है कि अब तो देखती हूँ मैं मैं जियांग को छोड़ूँगी नहीं। इसके बाद वो चेंग हाओ को जियांग समझकर उसे मारने के लिए जाती है, बट इससे पहले चेंग हाओ बेहोश हो जाता है। इसके बाद लिन उसे अपने घर पर ले आती है एंड उसकी अच्छी मरम्मत करती है, उसके हाथ बांधकर उसे बगल में बैठा देती है और वो उसे टॉर्चर करती है और कहती है कि अगर तुमने मेरी लिन के पैसे सारे वापस नहीं करे तो तुम्हारी तो खैर नहीं। इसके बाद चेंग हाओ नहीं चाहता था कि उसकी आइडेंटिटी इसके सामने रिवील हो, बट लिन तो उसे देखकर ही समझ जाती है कि ये तो चेंग हाओ है ना कि जियान है, लेकिन ये सब अभी रिवील नहीं हो सकता था। इसके बाद चेंग हाओ जियान बन की एक्टिंग करता है, वो घुटने पर बैठ जाता है और कहता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे सारे पैसे वापस कर दूंगा, I swear. And बेचारी लिन सोचती है कि यार इससे जियान बनकर क्या कुछ नहीं करना पड़ रहा है, मेरा आइडल बेचारा घुटनों पर बैठा है, वो भी मेरी इस फ्रेंड की वजह से। इसके बाद चेंग हाओ से वॉशरूम में अपने से बात करने के लिए जाता है और वो कहता है कि सुनो, किसी को भी इस बारे में पता नहीं चलना चाहिए, अभी अपनी फ्रेंड को यहाँ से आउट करो। यहाँ इसके बाद लिन काफ़ी कोशिशों के बाद अपनी फ्रेंड को फाइनली बाहर भेज ही देती है। इसके बाद दोनों चैन की सांस लेते हैं। यहीं पर हम जियान की बात करें तो वो काफ़ी सज धज कर पूरा चेंग हाओ बनकर कार में बैठ जाता है। यहाँ पर इसे कहीं बाहर जाना होता है और इसके बाद इसका एक और असिस्टेंट उसे देखने के लिए आता है। इसका नाम हम नूडल रखेंगे because उसके बाल काफ़ी वियर्ड है, तो इसका नाम आज से नूडल। तो यहाँ पर नूडल कहता है कि चेंग हाओ क्या तुम कुछ लोगे? यहाँ पर जियान तो सोचता है कि यार इतनी महंगी ड्रिंक मैं तो पक्का पीऊंगा, लेकिन चेंग हाओ का असिस्टेंट उसे रोक लेता है और कहता है कि सर आपके लिए अच्छा नहीं होगा एंड तुम्हारे लिए तो मैं अभी बंदोबस्त कर देता हूँ। इसके बाद जियान उसे नहीं पी पाता है एंड उसे खाने का तो मन बहुत होता है। नूडल उससे काफ़ी इंसिस्ट करता है कि प्लीज़ खा लो। और जियान मन मारकर कहता है कि नहीं नहीं तुम कंटिन्यू करो, मैं ये सब नहीं खाता। आफ्टर that जब लिन की फ्रेंड चली जाती है तभी चेंग हाओ से प्रॉमिस लेता है कि किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि मैं यहाँ पर हूँ। जिन लड़कियों को जियान ने फ्रॉड से अपने झांसे में फंसाया होता है वो लिन के घर के बाहर खड़ी हुई थी क्योंकि उन्हें जियान की अच्छे से मरम्मत जो करनी थी। तभी चेंग हाओ कहता है कि तुम इन लड़कियों का क्या करोगी? तभी लिन कहती है कि मैं इन्हें अपने तरीके से बाहर भेज दूंगी, बट प्लीज़ तुम ज़्यादा परेशान मत हो। के बाद चेंग हाओ उसके कमरे में जाता है। यहाँ पर लिन अपना सारा सामान बटोरती है, उसके लिए अच्छे से बेड तैयार कर देती है। बेचारी जाकर सोफे पर सो जाती है। उसे रात में बहुत ही अच्छे सपने आते हैं कि वो और चेंग हाओ एक साथ एक बेड पर सोए हुए हैं। इसके बाद वो रात में नींद में चलने लगती है because उसकी आदत है। आफ्टर that वो कमरे में जाकर चेंग हाओ के साथ सो जाती है एंड काफ़ी हाथ पर चलाती है। यहाँ पर चेंग हाओ को जब रियलाइज़ होता है कि वो दरअसल लिन के साथ सोया है, वो लिन को बेड से नीचे पटक देता है। आफ्टर that वो बाहर चला जाता है। लिन की आंख खुलती है तो चेंग हाओ के पीछे जाती है और चेंग हाओ यहाँ पर जस्ट बेहोश होने वाला था। लिन उसे उठा तो नहीं सकती थी, लेकिन पैर पकड़कर उसे कमरे तक खींच जरूर लाती है। इसके चक्कर में चेंग हाओ का सर थोड़ा इंजर्ड हो गया था एंड उससे खून निकलने लगा था। चेंग हाओ की सुबह आंख खुलती है एंड लिन उसका फर्स्ट एड कर रही होती है। उसके बाद चेंग हाओ को थोड़ा दर्द फील होता है, मतलब उसके अंदर इमोशन आ गए थे, वो दर्द एंड खुशी को फील कर सकता था। इसके बाद उसे लिन का पास से चेहरा देखकर या-, याद आता है कि जिस लेडी को उसने उस दिन कार में देखा था वो दरअसल लिन ही है। इसके बाद वो लिन को काफ़ी क्लोज से देखता है, लेकिन लिन को कुछ भी याद नहीं आता, लेकिन चेंग हाओ को सब कुछ याद आ रहा था।
लिन तो काफ़ी खुश थी because चेंगा उसके साथ जो रहने लगा था। यहाँ पर इन दोनों के काफ़ी फनी मोमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। चेंग हाओ लिन को ऊपर से सामान उठाने में हेल्प करता है। लिन मन ही मन इसमें खुश हो जाती है। चेंग हाओ लिन से एक एग्रीमेंट साइन करता है एंड बहुत सारे पेपर्स बनाता है जिन पर उसे साइन करना होता है। उसके हिसाब से वो जो भी कहेगा वो बिना क्वेश्चन के लिन को मानना पड़ेगा। लिन तो बस चेंगाओ के होने से ही खुश थी एंड वो सब कुछ बिना पढ़े सब पे जल्दी जल्दी साइन कर देती है। यहाँ पर चेंगाओ कहता है कि एक बार पढ़ तो लो, तभी लिन कहती है कि नहीं नहीं इट्स ऑल राइट. इसके बाद चेंग हाओ उसे गले लगाता है और वो कहता है कि तुम्हें कुछ फील हुआ? उसे लग रहा था कि शायद उसे टच करके उसे पैरेलल वर्ल्ड एंड अपने वर्ल्ड का कुछ सिग्नल मिल जाए, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता। यहाँ पर वो कहता है कि मेरी आंखों में देखो कुछ फील हुआ। तभी तभी हमारी लेन अपने प्यार का बखान सुनाने लगती है कि वो बहुत ही अच्छी फ़ैन है एंड वो उसे कभी भी टच नहीं करेगी, वो वो लॉयल बनकर रहेगी एंड उसका उसकी बॉडी से कुछ भी इंटेंशन नहीं है सीरियसली। इसके बाद चेंगाओ कहता है कि इससे बस यही एक्सपेक्टेड था। चेंगाओ को कैसे ना कैसे करके सच्चाई तो जानी थी। इसके बाद उसी टनल में लिन को लेकर जाता है। यहाँ पर लिन उससे क्वेश्चन पूछती है बट एग्रीमेंट के हिसाब से वो क्वेश्चन नहीं पूछ सकती थी। इसके बाद चेंगाओ उसका मुंह बंद कर देता है। आफ्टर दैट ये दोनों एक अपनी कार एक दूसरे मारने वाले थे, मतलब बिल्कुल मौत का सौदा कर रहे थे। लिन को काफ़ी डर लग रहा था कि कहीं चेंगाओ को कुछ ना हो जाए, मतलब ये उसे चिंता नहीं है क्योंकि दोनों एक दूसरे को टक्कर मारे हैं, मतलब दोनों को हर्ट होगा। उसे बस ये चिंता थी कि चेंगाओ को कुछ ना हो जाए। यहाँ पर जब ये दोनों अपनी कार आगे बढ़ाते हैं तो लिन को अचानक से पैर में दर्द हो जाता है एंड उसका पैर थोड़ा इंजर्ड हो जाता है। इसके बाद चेंगाओ बाहर निकल कर आता है एंड उसकी काफ़ी केयर करके उसे उठा कर उसके बेड तक ले जाता है। वो उसे कहता है कि ज़्यादा हर्ट तो नहीं हुआ, चलो ठीक है तुम रेस्ट कर लो, अगली पूरी बात हम सुबह करेंगे। चेंगाओ को एक मैसेज आता है जिसमें लिखा होता है डबल, मतलब कोई समझ चुका है कि चेंग हाओ दो दो इंसानों के रूप में रह रहा है एंड ये सब उसके लिए काफ़ी डिफिकल्ट होने वाला है। इसके बाद चेंग हाओ काफ़ी परेशान रहता है कि आखिर किसे पता चल गया कि मैं डबल रोल में हूँ इस दुनिया में। जियान चेंग हाओ की ज़िंदगी जीकर खुश तो था ही, बट बेचारा काफ़ी परेशान भी था बिकॉज इसके चक्कर में उसे काफ़ी काम करना पड़ रहा था, मतलब काम चोर भाई साहब को अब थोड़ा काम तो मिल गया। यहाँ पर लाओशी उसे मिलने के लिए आती है, उससे काफ़ी कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बातें करती है, लेकिन जियान को कुछ समझ में नहीं आता। इसके बाद वो बात करते करते सो जाता है। यहाँ पर लाओशी कहती है कि एक मिनट, ये काफ़ी वियर्ड नहीं है, ये काफ़ी अजीब बिहेव कर रहा है। तभी नूडल कहता है कि हाँ मैम ये काफ़ी अजीब बिहेव कर रहे हैं, वो भी अब से नहीं काफ़ी दिनों से। तभी वो कहता है कि ये पूरी तरीके से बदल चुके हैं, मतलब कोल्ड टाइप से अब इतने फनी मोमेंट्स करने लगे हैं। नूडल की बातें लाओशी काफ़ी गौर से सुन रही थी और वो कहती है कि कोई बात नहीं, ये सब होता है आई थिंक. लिन काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है एंड जब वो घर वापस आती है तो यहाँ पर बाहर चेंग हाओ उसका वेट कर रहा होता है। तभी चेंग हाओ के कुछ फ़ैन है उसकी तरफ भागते हैं, लिन उन्हें रोकने की कोशिश करती है। चेंग हाओ उसे अपने साथ ले जाना चाहता था बट लिन उसके प्रोटेक्शन के लिए वहीं पर रुक जाती है। इसके बाद ये सभी उसके मुंह पर स्प्रे मारने लगते हैं। यहीं पर चेंग हाओ उसकी केयर करते हुए उसे बचाने के लिए आता है। वो अपने सारे फैंस पर चिल्लाता है कि तुम सभी इतनी रूड कैसे हो सकते थे। दरअसल वो सारे लोग लिन को बिच कर बोल रहे थे कि तुम कितनी अजीब हो एंड तुम्हारे आइडल के साथ यहाँ पर क्या कर रही हो। एंड फैन को तो गुस्सा आ ही रहा था। यहाँ पर चेंग हाओ उन पर सभी पर चिल्ला पड़ता है, तभी वो सभी सॉरी बोलते हैं।
और चेंग हाओ लिन की काफ़ी केयर करता है और उसे रूम में ले जाता है। जब लिन शावर करके आती है तो चेंग हाओ उसके उसकी हेयर भी ड्राई करने लगता है। यहाँ पर लिन को तो लग रहा था कि बस ज़िंदगी की असली सुख तो मुझे अब मिल ही गए यार, मतलब मेरे आइडल मेरे पास है, यहाँ पर वो मेरे हेयर ड्राई कर रहा है यार, इससे ज़्यादा ज़िंदगी में क्या ही चाहिए मुझे। इसके बाद चेंग हाओ उससे पूछता है कि अगर किसी लड़की को पसंद करते हो तो क्या करना चाहिए, मतलब वो सीधी तरीके से यही पूछ रहा था कि वो उसे कैसे इम्प्रेस करे। तभी लिन काफ़ी आइडिया बता दी कि आप हमेशा रहो, उसे प्रोटेक्ट करो ना कभी छोड़ कर मत जाओ, दैट्स ईजी. यहाँ पर मैं थोड़ी थोड़ी हिंट मिलती है कि चेंग हाओ हमारी लिन को थोड़ा बहुत ही सही बट पसंद तो करने लगा है। इसके बाद वो लिन को किस करने वाला होता है, तभी लिन भाग जाती है और कहती है कि नहीं वो एकदम लॉयल वाली फ़ैन है, वो ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली, I am sorry. इसके बाद वो वहाँ से भाग जाती है। तभी चेंग हाओ कहता है कि सही में बहुत ज़्यादा डम है। आफ्टर that Cheng हाओ का वो कॉन्सर्ट होने वाला होता है, लाओशी इसके लिए इंसिस्ट करती है बट चेंग हाओ का जो असिस्टेंट है वो मना करता है कि मैम चेंग हाओ अभी थोड़ा अच्छा फील नहीं करा तो कॉन्सर्ट हमें डिले करना चाहिए। तभी लाओशी इसके लिए नहीं मानती बट इसके बाद असिस्टेंट चेंग हाओ से मिलने के लिए जाता है एंड वो कहता है कि अब तो तुम्हें आना ही पड़ेगा। इसके बाद Cheng Hao at the point वहाँ पर पहुँच जाता है। तभी नूडल जियान खान को खींच कर स्टेज तक ले जा रहा होता है बट चेंग हाओ सही टाइम पर वहाँ पर पहुँच जाता है एंड अपनी परफॉर्मेंस देता है। असिस्टेंट और लिन का भी परेशान थे कि अब जियान तो सारा कचरा करेगा एंड देखना ये चेंग हाओ की जो रेपुटेशन है वो एक दिन में डम कर देगा। लेकिन जब गाना स्टार्ट होता है तो सभी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं एंड उन्हें लगता है कि जियान ऐसा गा सकता है बट नहीं यार ये तो चेंगा होता है। वो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छे से देता है एंड सभी काफ़ी हैप्पी हैप्पी रहते हैं। जियान सच में चेंग हाओ को एक दिन फंसवा कर ही रहेगा। वो खुले में भाग रहा होता है तभी नूडल उसे देख लेता है और वो कहता है कि एक मिनट चेंग हाओ यहाँ पर भी, चेंग हाओ वहाँ पर भी, ये सब क्या हो रहा है। इसके बाद जियान वहाँ से मुंह छुपाकर भाग जाता है बट नूडल ने तो उसे देख ही लिया है। इसके बाद बीच परफॉर्मेंस में चेंग हाओ की तबीयत थोड़ी ख़राब हो जाती है। आफ्टर that वो लिन को कॉल करता है, लिन कॉन्सर्ट से बाहर निकलती है तो चेंग हाओ उसके जस्ट पीछे होता है एंड वो उसके बैक पर बेहोश हो जाता है। इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। तो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट में क्या होने वाला है। So bye bye, take care.